लोकसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद ही सभी पार्टियां अपने दलों के साथ कई मुख्य चेहरों को जोड़ती नजर आ रही है। इस बीच महाराष्ट्र से एक बड़ी खबर है कि जल्द ही गोविंदा की राजनीति में फिर से एंट्री हो सकती है। माना जा रहा है कि bollywood actor govinda इस बार लोकसभा इलेक्शन में ताल ठोक सकते हैं। वे एकनाथ शिंदे की शिवसेना से चुनाव लड़ सकते हैं। सूत्रों के मुताबिक शिंदे गुट इस दफा मुंबई उत्तर पश्चिमी लोकसभा सीट से मौजूदा सांसद गजानन कीर्तिकर का टिकट काट सकता है और उनकी जगह पर गोविंदा के नाम की चर्चा चल रही है। पहले बॉलीवुड अभिनेता गोविंदा और महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की मुलाकात भी हुई थी। बता दें कि अभिनेता गोविंदा 2004 में कांग्रेस की टिकट पर उत्तर मुंबई से सांसद रह चुके हैं। अगर गोविंदा चुनावी मैदान में उतरते हैं तो यह उनकी दूसरी सियासी पारी होगी। उन्होंने साल 2004 में राम नाईक को करारी शिकस्त दी थी। राम नाईक को करीब पाँच लाख ग्यारह हजार वोट मिले थे, वहीं गोविंदा को पाँच लाख उनसठ हजार वोट हासिल हुए थे। गोविंदा की राजनीतिक पारी काफी कारगर साबित नहीं हो सकी थी। लोग उन पर आरोप लगाते थे कि वे लोकसभा क्षेत्र का दौरा नहीं करते हैं। वहीं गोविंदा ने भी कहा कि राजनीति में आकर उन्होंने गलती कर दी थी, जिसकी वजह से उनकी फिल्मी करियर पर भी काफी असर पड़ा। इलेक्शन कमीशन ने लोकसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा करते हुए बताया कि महाराष्ट्र में पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे और पांचवें चरण में चुनाव होंगे। इसमें पहले चरण में 19 अप्रैल 5 सीट पर, दूसरे चरण में 26 अप्रैल 8 सीट पर, तीसरे चरण में 7 मई को 11 सीट पर, चौथे चरण में 13 मई 11 सीट पर, पांचवें चरण में 20 मई को 13 सीटों पर इलेक्शन होगा और 4 जून को नतीजे सामने आएंगे। इस बार महाराष्ट्र का मुकाबला रोमांचक होने वाला है। राज्य में मुकाबला महायुति और महाविकास अघाड़ी के बीच देखने को मिलेगा। महायुति में भारतीय जनता पार्टी, एनसीपी और शिवसेना एक साथ है। वहीं महाविकास अघाड़ी में शिवसेना, यूबीटी, शरद पवार की राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस है। ऐसा माना जा रहा है कि राज ठाकरे की मनसे भी महायुति से हाथ मिला सकती है। अब देखते हैं आगे क्या अपडेट सामने आती है। बने रहे चैनल के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।